नमस्कार दोस्तों, आज़ाद Technical यूट्यूब चैनल पर आपका स्वागत है। दोस्तों, आज की वीडियो में हम सीखेंगे कि 4440 IC को कैसे रिप्लेस किया जाता है। और पिछली वीडियो में मैंने बताया था कि जो 4440 IC है इसको कैसे check kare, सही है या ख़राब। अगर आपको देखना है तो डिस्क्रिप्शन में लिंक है, आप वहां जाके उस वीडियो को देख सकते हैं। तो आइए देर न करते हुए करते हैं वीडियो को स्टार्ट। तो सबसे पहले इसे निकालने के लिए हमें किन चीज़ों की ज़रूरत पड़ती है, हम आइए आपको दिखा देते हैं। एक आयरन, उसके बाद पेस्ट की ज़रूरत पड़ेगी। <clears throat> ये आपके पास सोल्डरिंग पंप हो तो बहुत बेहतर तरीके से आप निकाल सकते हैं, अन्यथा आप ब्रश से भी, सोल्डर वायर, एक डीसोल्डरिंग वायर, इन चीज़ों की मदद से आप इसको साफ़ सुथरा निकाल सकते हैं, जिससे प्रिंट आपका ख़राब नहीं होगा। तो आइए पहले हम आपको निकाल के दिखाते हैं। आयरन आपका पूरी तरह से हीट होना चाहिए। अगर आपका वोल्टेज लो होगा, आयरन हीट नहीं होगा तो सही से निकाल नहीं पाएंगे और आपका प्रिंट ब्रेक हो जाएगा। दोस्तों, आयरन को लेके आप IC के पिन पे रखेंगे। थोड़ा सा पहले मैं पेस्ट लगा लेता हूँ। अब आयरन को आप किसी एक पिन पे रख के और सोल्डरिंग पंप को वहाँ जैसे ही हीट होता है उसको झटके से दबाएंगे। जो आपका सोल्डर होगा तो IC के पिन से सीधे सोल्डर पंप में चला जाएगा और वहाँ साफ़ हो जाता है। तो ऐसे बारी बारी सारे कर लेते हैं। अब आप देख सकते हैं जो यहाँ चलाया गया सोल्डर पंप वहाँ साफ़ हुआ है या नहीं। आप देखिए वहाँ के सोल्डर हट गए हैं। ऐसे मैं सारे पिनों को निकाल लेता हूँ। अब जो बचा खुचा होगा, देखिए आप दोस्तों, सारे पिनों का सोल्डिंग हट चुका है, लेकिन कुछ रह जाता है और उसको निकालने के लिए आपको डिसोल्डिंग वायर की ज़रूरत पड़ती है। आप डिसोल्डिंग वायर सबसे पहले इसमें हम थोड़ा सा पेस्ट लगाते हैं, क्योंकि पेस्ट लगा लेने से ये सोल्डर को अच्छी तरह से पकड़ेगा। अब IC की पिनों पे जहाँ भी सोल्डर छूटा हुआ है उन पे रख के और आयरन की मदद से उसको हीट करेंगे और वहाँ सोल्डर जो है आपके डिसोल्डिंग वायर में चला आएगा। इस तरह से आपकी जो सारी पिनें हैं वो साफ़ हो जाएंगी।
दोस्तों, अगर आप वीडियो पे नए हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, वीडियो को लाइक कर दीजिए। आप देखिए सारे सोल्डर निकल चुके हैं, अब पूरी तरह से क्लीन है। हम अब हम इसके हीट सिंक को खोलते हैं। हीट सिंक को खोलने के लिए आपको तीनों पेच स्क्रू जो लगे हुए हैं इसको खोलना पड़ेगा। तीनों स्क्रू खोल देते हैं। ये मेरा खुल चुका, आप देख सकते हैं दोनों IC. ये मेरा एक ख़राब है जो इसको हम निकाल लेंगे, जिसका मैंने डिसोल्डिंग किया। हमारा प्रिंट देखिए एकदम फर्स्ट क्लास, कहीं भी कोई कटा नहीं है, कहीं भी कोई उखड़ा नहीं है। तो हम दूसरी IC लेते हैं और इसको इस पर फिट कर देते हैं सारी पिनों को।
सफ़ेद वाला इधर
ये जो सफ़ेद आपका होता है ये ऊपर रहेगा। अब इसकी पिनों के बारे में हम अगले वीडियो में बताएंगे कि कौन सी आई पिन आउटपुट है, कौन सा इनपुट है, किस पे सप्लाई दिया जाता है, इसके बारे में हम बताएंगे। आप IC जैसे लगा लेते हैं, इसको तुरंत मोड़ दीजिए। ऐसा नहीं कि आप सोल्डिंग करने के बाद मोड़ेंगे। सोल्डिंग करने के बाद अगर मोड़ते हैं तो आपका प्रिंट ब्रेक हो जाएगा, तमाम पिनें उखड़ जाएंगी और ख़राब हो जाएगा पीसीबी। तो पहले मोड़ के हम सही तरीके से इसको सेट कर लेंगे। आप देख सकते हैं जो इसका इस स्क्रू लगाने की जो जगह है उसको इस दबा के सही कर लेंगे। आप देखिए इसका जो होल है वो एकदम सही हो गया है। अब हीट सिंक लगा के हम इसको बांधेंगे। दोस्तों, आप कोई भी काम करिए, आप धैर्यपूर्वक करिए। अगर आप हड़बड़ाहट में करेंगे तो काम भी नहीं सही होगा और नुकसान भी आपका हो सकता है।
सोल्डिंग करेंगे फिर दूसरे ओर से और दिया दबा।
अब दोस्तों इसको हमको सोल्डिंग करना है, सोल्डर वायर लगाना है। तो सोल्डर वायर लगाने के लिए भी थोड़ा सा आप तरीका यूज करेंगे तो अच्छा है। जैसे आप पहले पेस्ट लगा लेते हैं, अच्छी तरह से पेस्ट लग जाने के बाद अब हम जो पिन पे सोल्डिंग करेंगे, सबसे पहले इधर की एक पिन पे करेंगे तो फिर हम दूसरी साइड की पिन पे सोल्ड करेंगे, फिर इधर की एक पिन और फिर उधर की एक पिन। दोस्तों इससे होगा क्या कि आपकी IC हीट नहीं होगी, और हीट नहीं होगी तो ख़राब होने का चांस नहीं होगा। नहीं तो नया ही आप लगाएंगे और अगर एक तरह से सोल्डिंग करते हैं, अगर आपका सोल्डर बहुत ज़्यादा हीट है तो IC ख़राब हो सकती है। तो इस चीज़ का ध्यान रखें।
इसको हम फटाफट सोल्डिंग पूरा पिनों पे लगा लेते हैं। सारी पिनों पे मेरा सोल्डर लग चुका है। अब हम इसको क्लीन करेंगे। कहीं कोई पिन सटी तो नहीं है, पहले किसी भी पेचकस या चिमटी की मदद से उसको बीच की जगह को क्लीन करेंगे। जो भी पिनें सटी हैं उसको एक बार ध्यान से देख के हटा उटा लेंगे। अब हम एक ब्रश लेंगे और हमारे पास जो भी लिक्विड हो, पेट्रोल या दोस्तों मैं तो पेट्रोल ही यूज़ करता हूँ, तो पेट्रोल ब्रश में लगा के उस पिनों को मैं एक बार साफ़ कर देता हूँ, जिससे कचरा जो भी हो और साफ़ हो जाए और देखने में भी अच्छा लगता है। पूरी तरह से रगड़ देंगे। तो आपको दिखाते हैं। देखिए दोस्तों, पुराने IC से भी अच्छा मेरा वहाँ लग रहा है देखने में, तो ऐसे लगेगा। और हम आइए आपको हम चेक करके दिखा देते हैं कि मेरा IC काम किया कि नहीं किया। सप्लाई हम जोड़ देते हैं पहले। हमारे देखिए पैनल में सप्लाई आ रही है। अब हम वही फिर प्रक्रिया, माइनस को जो हमारा काला प्राड है उसको निगेटिव पे रखें, मतलब जो हमारा हीट सिंक है वो निगेटिव होता है, और जो लाल वायर है IC के आउटपुट पिन पे रखेंगे। आप देख सकते हैं जो मेरी सप्लाई उसका ठीक आधा छः दशमलव फाइव के ऊपर आ रहा है। तो हम दूसरी वाली IC पे चेक कर लेते हैं। देखिए दोनों पे समान वोल्टेज आ रहे हैं, मतलब मेरी IC दोनों अब सही हो गई। इस तरह से आप किसी भी IC को रिप्लेस करके फिर से उसको सही कर सकते हैं। तो कैसा लगा वीडियो आप ज़रूर कमेंट बॉक्स में बताइएगा। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।